Very good evening to all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है Testbook super coaching judiciary के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम विशाल सिंह है। जैसा कि आप लोग अभी स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम 19 की। ठीक है, अभी अभी रिसेंटली AIBE 19 का नोटिफिकेशन आया है, 3 सितंबर से इसका फॉर्म भरने चालू हो गए हैं। ठीक, इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि एज सच AIBE 19 के लिए अभी के लिए सिलेबस क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है और हम लोग का प्रिपरेशन प्लान कैसा होना चाहिए। ठीक, कैसे हमें इसकी प्रिपरेशन करनी चाहिए। एज सच जितने भी स्टूडेंट जुडिशरी या एपीओ या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए एआईबी कोई टफ एग्ज़ाम नहीं है। क्यों? क्योंकि ये ओपन बुक एग्ज़ाम होता है जिसमें आपको बैरेक्ट अलाउड होते हैं, आप बैरेक्ट लेके जा सकते हैं। ठीक है, 100 क्वेश्चंस का होता है और जिसमें आपको केवल पासिंग मार्क्स जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 45% लाने होते हैं। ठीक, तो एज सच देखा जाए जो स्टूडेंट मतलब जिन्होंने सिंसियर होकर पढ़ाई की है, ठीक है, जिन्हों एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है लॉ की, तो उनके लिए कोई टफ नहीं है। लेकिन क्या हुआ था रिसेंटली, दिन पे दिन हर एक पेपर टफ होते जा रहे हैं। ठीक है, तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है कि इस बार भी पेपर टफ आए, क्योंकि क्या हुआ था लास्ट ईयर जो AIBE 18 हुआ था उसमें 52% बच्चे फेल हो गए थे। ठीक है, 52% कैंडिडेट फेल हो गए थे। इस वजह से इसको आपको थोड़ा सा सीरियस वे में लेना पड़ेगा, थोड़ी सी इसकी तैयारी करके जानी पड़ेगी। ठीक है, वैसे जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कुछ टफ टास्क नहीं है। एआईबी कौन कराता है? बार काउंसिल ऑफ इंडिया कराता है। ठीक है, ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन। हम्म, अभी अभी इसका रिसेंटली क्या हुआ है, नोटिफिकेशन आया है जिसमें इसकी वैकेंसी, वैकेंसी तो नहीं होती है ये, सॉरी है, जिसमें जो है इसका जो है नोटिफिकेशन आया हुआ है। कब से चालू हुआ है? AIBE 19 बिगिन हुआ है 3 सितंबर 2014 से। ठीक, 3 सितंबर से ही आप फॉर्म भर सकते हैं। लास्ट डेट क्या है ऑनलाइन फॉर्म भरने की? 25 अक्टूबर 2024। उसके बाद में पेमेंट की लास्ट डेट है 28 अक्टूबर 2024। ठीक है, एग्ज़ाम कब होगा? डेट ऑफ एग्जामिनेशन है 24 नवंबर 2024। ठीक, ध्यान रखिएगा जिन्होंने भी कॉलेज के टाइम से सही से पढ़ाई नहीं की है, ठीक है, जिन्होंने बस कॉलेज में एग्ज़ाम दिए हैं पास होने के लिए, उनको तैयारी करनी पड़ेगी। हम्म, एक तो फॉर्म ये जो है महँगा होता है, साढ़े तीन चार हज़ार रुपये का फॉर्म भरता है। ठीक है, और हर किसी को एआईबी पास करना पड़ेगा प्रैक्टिस करने के लिए। ठीक है, सीओपी आपको सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस इसी के बाद मिलता है। आपका बीएलएलबी कंप्लीट हो जानी चाहिए, हम्म, दिया होगा इसमें। चलिए बात करते हैं क्या होता है ये ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन। एक सर्टिफिकेट कोर्स होता है, सर्टिफिकेशन एग्ज़ाम होता है जो साल में दो बार होता है, लेकिन इस बार एक ही बार हो रहा है। ठीक है, और उसके बाद में इसके क्या दिया जाता है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस दिया जाता है अगर आप ये एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो। ठीक, All about bar examination ये कब से? 30 अप्रैल 2010 से चालू हुआ था। पहले ही एग्जाम नहीं होते थे। 2010 के बाद से ये कहा गया कि भाई सिर्फ बी एल एल बी अपने आप में, मतलब एल एल बी या B L L B sufficient नहीं है, वो कोर्स करने के बाद आपको प्रैक्टिस करनी है तो आपको एक एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ेगा ए आई बी ई, जिसे bar council of India conduct कराती है। ठीक है, अगर छोटे इन शॉर्ट में देखा जाए कौन कंडक्ट कराता है? बार काउंसिल ऑफ इंडिया। साल में दो बार होता है, लेकिन इस बार एक ही बार हुआ है। आपने तीन साल का लॉ या फाइव इयर्स का लॉ किया हो, ठीक है, आप लॉ ग्रेजुएट होने चाहिए, आप पास आउट हो चुके हों, ठीक, और साथ साथ आपका अपने स्टेट बार काउंसिल में, किसी भी स्टेट बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। ठीक है, रजिस्ट्रेशन होने के बाद उस रजिस्ट्रेशन के दो साल के अंदर आपको ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होता है। दो साल के अंदर आप मतलब रजिस्ट्रेशन कराया, रजिस्ट्रेशन कराने के बाद तुरंत आप प्रैक्टिस भी चालू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रजिस्ट्रेशन जो आपका होगा कार्ड, उसी पे आप प्रैक्टिस, क्योंकि वो प्रोविजनल कार्ड होता है, उस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ दो साल के अंदर क्या करना पड़ेगा, आपको ए आई बी क्वालिफाई करना पड़ेगा। अगर दो साल के अंदर ए आई बी क्वालिफाई नहीं कर पाए तो फिर उसके बाद आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते जब तक आप एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर लेते। फॉर एग्जाम्पल 2020 में मेरा रजिस्ट्रेशन हुआ और तो 2022 तक मैं इसको एग्ज़ाम को मुझे पास करना पड़ेगा। ठीक, 2022 तक अगर नहीं कर पाया, इतने इसी दौरान 20 से 22 के दौरान मैं साथ साथ प्रैक्टिस भी कर सकता हूँ। ठीक, लेकिन अगर 22 तक नहीं कर पाया तो मेरी प्रैक्टिस पे यहीं पर स्टॉपेज लग जाएगा जब तक मैं एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर लेता। फॉर एग्जांपल 2023 में मैंने एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया, अब यहाँ से मैं प्रैक्टिस करना फिर से चालू कर दूंगा। ठीक है, कितने अटैम्प्ट दे सकते हो, कितने भी अटैम्प्ट दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा भी नहीं कि दो साल में ही पास करना है, दो साल के बाद आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते, इतनी सी बात है बस। ठीक, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होते हैं, हंड्रेड होते हैं, टाइम साढ़े तीन घंटे मिलता है, पूरा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होता है। ठीक है, ऊपर क्वेश्चन होगा और नीचे चार ऑप्शन होंगे ए बी सी डी। ठीक है, वही ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जैसे होता है, इंग्लिश में होता है और रीजनल लैंग्वेज में भी होता है। जनरल के लिए और ओबीसी के लिए 45% मार्क्स लाने होते हैं और एससी एसटी या पीडब्ल्यूडी के लिए 40% मार्क्स लाने होते हैं। ठीक है, अगर 100 नंबर का पेपर है, 45 नंबर ले आओ, पास हो जाओगे। ठीक, इतनी सी बात है बस। चलिए ये हम सिलेबस की बात कर लेते हैं। सिलेबस को डिटेल में देखिएगा, ठीक है, सिलेबस को डिटेल में देखिएगा और एक बार सरसरी नज़र से सारे सब्जेक्ट देख के जाइएगा। ठीक है, एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि बेयर एक्ट में कहाँ पर क्या चीज़ें दी हुई हैं। ठीक है, तो ही आप आसानी से उसको बेयर एक्ट होने के बावजूद, बेयर एक्ट का फ़ायदा तभी है जब आपको बेयर एक्ट के अंदर कुछ पता है। अगर आपको कुछ नहीं पता है तो वो काला अक्षर भैंस बराबर होता है। ठीक, समझे कि नहीं? अगर आपको भारत के संविधान में ये नहीं पता हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ये कौन सी चीज़ें कहाँ पे दी हुई हैं, तो इसके लिए सबसे बढ़िया है कि इंडेक्स बेस आप तैयारी ज़्यादा करें। ठीक है, इंडेक्स को एक बार रीडिंग मार लें जिससे आपको अंदाज़ा हो जाए कहाँ पर क्या है। अगर आप पढ़े, आप पहले से पढ़ चुके हैं तो तो कोई बात नहीं। सबसे पहले क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ।
स्पेशली अभी तक as such new criminal law add नहीं हुए हैं। अगर न्यू क्रिमिनल लॉ ऐड होते हैं तो मैं नए सिलेबस के साथ आपके पास फिर से आ जाऊंगा। अभी के लिए आपको क्या पढ़ना है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के 10 क्वेश्चंस आएंगे, सीआरपीसी के 10 क्वेश्चन आएंगे, आईपीसी के 8 क्वेश्चंस हैं, सीपीसी के 10 क्वेश्चंस हैं, एविडेंस एक्ट के 8 हैं, फैमिली लॉ के 8 हैं, एडीआर अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन और आर्बिट्रेशन एक्ट के फोर, फोर क्वेश्चन हैं, पीआईएल के 4 क्वेश्चन हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के 3 हैं, कंपनी लॉ के 2 हैं, इन्वायरमेंट लॉ के 2 क्वेश्चन हैं। उसके बाद professional ethics, cases of professional misconduct under bar council of India के 4 क्वेश्चंस हैं, साइबर लॉ के 2 हैं, लेबर एंड इंडस्ट्रियल लॉ के 4 हैं, tort, consumer protection act, motor vehicle act और टैक्सेशन एक्ट से 5 क्वेश्चन आएंगे इन चारों सब्जेक्ट से। टैक्सेशन लॉ से 4 आएंगे, ठीक, टैक्सेशन के अलग हैं, ये 3 हैं, ठीक है, ये 3 है केवल। उसके बाद में लैंड एक्विजिशन एक्ट 1894 के 2, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ के 2, law of contract, SRA, negotiable instrument act और प्रॉपर्टी लॉ, इनसे 8 क्वेश्चन। ओवरऑल 100 क्वेश्चन हो गए और इस 100 में आपको 45 क्वेश्चन सही करने होंगे, ठीक है। इसमें से बहुत सारे एक्ट, बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनका बेयर एक्ट नहीं होते, ठीक है, सिर्फ बेयर एक्ट अलाउड है। हम्म, जब से स्ट्रिक्टनेस होने लगी है तब से सिर्फ बेयर एक्ट अलाउड है, आपके नोट्स बुक्स अलाउड नहीं है। जैसे पीआईएल कोई बेयर एक्ट नहीं है, जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ कोई बेयर एक्ट नहीं है, जैसे इन्वायरमेंट लॉ में कुछ बेयर एक्ट हैं, हम्म, जैसे इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है, ये सब आ जाएंगे, ठीक। अ, उसके बाद में टॉर्ट का कोई बेयर एक्ट नहीं है, ठीक। उसके बाद में, अ, ह, ह, बस, ठीक, बाकी सारे आपको बेयर एक्ट लेने पड़ेंगे, ठीक। कॉन्स्टिट्यूशन का ले लीजिएगा, सीआरपीसी का, आईपीसी का, सीपीसी का, एविडेंस एक्ट, फैमिली लॉ में, फैमिली लॉ में हिंदू लॉ, मुस्लिम लॉ दोनों ही ले, ले, ले लीजिएगा, ठीक है। Hindu marriage act, Hindu minority and Hindu minority and Hindu minority act और हिंदू सक्सेशन एक्ट, ठीक है, Hindu adoption and maintenance act, ठीक है, हम्म, Hindu guardianship and minority act, ठीक, वो तो ये 4 हो गए आपके, ठीक है। और एडीआर आर्बिट्रेशन एक्ट ले लीजिएगा, पीआईएल का आता नहीं, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का आता नहीं, कंपनी लॉ का ले लीजिएगा, एनवायरनमेंट लॉ में एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट ले लीजिएगा, ठीक है। और साइबर लॉ में, लेबर लॉ में ये ट्रेड, ट्रेड यूनियन एक्ट है वो ले लीजिएगा, टॉर्ट का आता नहीं, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ले लीजिएगा, motor vehicle act, taxation law, land acquisition act 1894, ठीक है। इसमें जो है कॉन्ट्रैक्ट, एसआरए, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट और ये ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, ठीक है, टीपीए का बेयर एक्ट ले लीजिएगा। इतने बेयर एक्ट आपको, और इन सबको आपको एक बार एटलीस्ट इंडेक्स आपको अच्छे से पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। क्या होगा, ज़्यादातर क्वेश्चन डायरेक्ट सेक्शन से आ जाते हैं, लगभग 30 से 40 क्वेश्चन आपको, 45 क्वेश्चन चाहिए आपको, 40 क्वेश्चन लगभग आपको।
डायरेक्ट सेक्शन बेस्ड मिल जाएंगे, या तो उनका आंसर सेक्शन बेस्ड में होगा, ठीक है, कि ये चीज़ कौन से सेक्शन में दी हुई है, नीचे चार सेक्शन है तो चारों आपने देख लिए, ठीक। जैसे सीधे पूछ दिया गया, क्या सीधे पूछ दिया गया, जैसे लिखा हुआ है कि किस सेक्शन, किस आर्टिकल में ये लिखा हुआ है, no person shall be deprived, no person shall be deprived from his life और personal liberty except the procedure established by law, hmm, except the procedure established by law, ठीक। क्या पूछा गया है, इन विच आर्टिकल, क्या ऐसे पूछा गया, in which article of the constitution of India, the constitution of India prescribe that, ऐसे क्वेश्चन आएगा आपका। क्या क्वेश्चन आया कि in which article of the constitution of India prescribe that no person shall be deprived from his life और personal liberty except the procedure established by law, ठीक। ऑप्शन दे दिया आर्टिकल 20, बी आर्टिकल 19, सी आर्टिकल 21 और डी आर्टिकल 22, ठीक। ऐसे क्वेश्चन जितने भी हों जिसमें ऑप्शन में चारों आर्टिकल दिए हुए हैं या कोई भी एक्ट का सेक्शन दिया हुआ है, अब इसमें पूछा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के किस आर्टिकल में ये बात लिखी हुई है, तो भैया सीधे कुछ ना आपको पता हो, कुछ नहीं पता है आपको, सबसे पहले पहला आर्टिकल देगा आर्टिकल 20, क्या यही बात लिखी है? नहीं लिखी है। उसके बाद में हमने देखा आर्टिकल 19, क्या ये बात लिखी है? नहीं लिखी है। फिर हमने देखा आर्टिकल 21, उसमें पढ़ के देखा अरे हाँ यही लिखा है, तो इसका आंसर क्या हो गया? आर्टिकल 21। इतना आसान। तो जितने भी ये आपके सेक्शन वाले हों वो ऐसे कर लेना, ठीक है। इसके अलावा कुछ leading cases, previous year question पहले देखना, लीडिंग केसेस में तो बहुत मेहनत लगेगी, ठीक है। प्रीवियस ईयर जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएं आपको इसी के AIBE के कर लीजिएगा, ठीक है। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सारे देख के जाएंगे फेल नहीं होंगे आप, ठीक है। फेल होना बहुत मुश्किल है इसमें, पता नहीं 52% कैसे हो गए, ठीक है। तब से डर का माहौल हो गया जब से AIBE 18 में 52% स्टूडेंट फेल हो गए, ठीक। अटेम्प्ट सब करिएगा, अगर माइनस मार्किंग नहीं है, अभी तक तो नहीं है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको एग्जाम हॉल में देखनी होती है कि माइनस मार्किंग तो नहीं है, उसी में पेपर में ऊपर पहले इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं, इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है।
सारे अटेम्प्ट करके आइएगा, ये नहीं कि हमें 45% मार्क्स चाहिए तो केवल 50 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करके आ रहे हैं। AIBE 19 में, AIBE 18 में क्या हुआ था, जो इससे पहले एग्जाम हुआ था 18, जिसमें 52% स्टूडेंट फेल हो गए थे, उसमें क्या हुआ था, इसमें 12 क्वेश्चन जो है वो हटा दिए गए थे, 10 से 12 क्वेश्चन हटा दिए गए थे, जो गलत थे हटा दिए गए। अब क्या हुआ, मार्किंग कम हो गई, ठीक, तो 10 से 12 क्वेश्चन हटा दिए जाएंगे तो मार्किंग कम में से चेक होगी, तो फिर क्या होगा, अगर आपने इनमें से अटैम्प्ट किए हैं, सारे अटैम्प्ट नहीं किए तो आप ऐसे ही फेल हो जाओगे। फॉर एग्जाम्पल आपने 50 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए कि हमें तो 45 ही चाहिए और इसमें से मान लो 50 में से 12 क्वेश्चन हट गए तो आप ऐसे ही फेल हो गए। इसलिए बस इन चीज़ों का देखिए, ये रहा AIBE 18 में 51.63% स्टूडेंट फेल हो गए थे, ठीक, इसलिए थोड़ा सा तैयारी करके जाइएगा। तैयारी करने का वही तरीका है कि एक बार सारे सब्जेक्ट, सारे बेरक ले लिए, सारे बेरक लेने के बाद सबकी इंडेक्स एक बार हमने अच्छे से पढ़ लिया, जिससे हमें अंदाज़ा हो गया कि इसमें क्या-क्या दिया हुआ है, थोड़ा हम बेरक के साथ फैमिलियर हो गए। उसके बाद में ऐसे हमें आंसर सॉल्व करने हैं। हम्म, जितने भी सेक्शन बेस्ड हों ऐसे कर लेना, प्रीवियस ईयर कर लेना। फॉर एग्जाम्पल ये है, फॉर एग्जाम्पल ये प्रोफेशनल इथिक्स है, फॉर एग्जाम्पल इन्वायरमेंट लॉ है, फॉर एग्जाम्पल PIL है, ADR है, फैमिली लॉ का कोई केस है। अगर इनके कोई प्रीवियस ईयर में कोई भी ऐसा दिया हुआ हो कि कोई केस का नाम पूछ दिया, अलग से एक कॉपी में नोट्स बना लीजिएगा, केसेस याद कर लीजिएगा वो, ठीक है। प्रीवियस ईयर अच्छे से करके जाइएगा, ठीक, रट्टा मार लीजिएगा, ठीक। चलिए बस वही इसमें जो है कितने क्वेश्चन हट गए थे दिखाएं आपको, हाँ, हाँ, नाइन्टी थ्री, 93 में से हुआ था, ठीक है। 7 क्वेश्चन हटा दिए गए थे, 7 क्वेश्चन हटा दिए गए थे, इसलिए जो है ज़्यादा लोग फेल हो गए थे, ठीक। बस हमें अपनी स्ट्रेटेजी के साथ चलना है, हमें सारे सब्जेक्ट को देख के जाना है। सिर्फ ये नहीं कि मेजर सब्जेक्ट देख लिए, चार पांच बेरक देख लिए, constitution law, CrPC, IPC, CPC, evidence पर इतने देख के चले गए, इतने से काम नहीं चलेगा, ठीक है। आपको जितने मैक्सिमम हो पाए, जितने जिसके भी बेयर एक्ट आते हैं सब ले लीजिएगा और सब आराम से देख के जाइएगा, ठीक है। और कोई टफ एग्ज़ाम नहीं है, डरना बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा नहीं कि कोई टफ एग्ज़ाम है कि फेल हो जाएंगे, आप फेल नहीं होंगे, ठीक। अगर आप दस दिन भी, दस दिन भी या बीस दिन भी, अगर आप अभी तो दो महीने हैं, दो महीने अगर आप रोज़ दो घंटे भी देख रहे हैं, हर एक बेयर एक्ट पलट पलट के देख रहे हैं कि किसमें क्या दिया हुआ है, कहानी की तरह पढ़ते जाइए, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, बस हमें एक अंदाज़ा होना चाहिए किसमें दिया हुआ है, ठीक है। ऐसा ना हो क्वेश्चन CrPC का पूछा जा रहा हो, ठीक है, उसमें जैसे जुडिशियल मजिस्ट्रेट लिखा हो और हम जो है CPC में आंसर ढूंढ रहे हों, ठीक, ये सब ना हो, ऐसी गलतियां ना हो बस, ठीक। चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी, ठीक है। अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, आप कमेंट पे ज़रूर पूछिएगा, ठीक। थैंक यू सो मच, ख्याल रखिए अपना।